Hello पोपलूज, this is your Ayush भैया एंड आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले तुम्हारे Kshitij बुक का आखिरी चैप्टर, आखिरी कविता जिसका नाम है संगतकार। वीडियो के एंड तक जरूर देखना क्योंकि वीडियो के एंड में मैं तुम लोगों को इस पार्ट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करने वाला हूँ। वीडियो को छोड़ के जाने की गलती बिल्कुल भी मत करना। अब आराम से चुकू-मुकू बैठो एंड आज की इस animated वीडियो का मजा लो। एंड लिटरली एक चीज मैं गारंटी देता हूँ कि अगर तुम लोग इस एक्सप्लेनेशन को पूरा एंड तक देख लेते हो then इस वीडियो से बाहर तुम्हारे एग्जाम में लिख कर ले लो कि कुछ भी नहीं आने वाला है, क्योंकि मैं सारे लाइन को बहुत ही अच्छे से कवर अप करूंगा। तो अब चलो आज की वीडियो को शुरू करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले तो तुम लोग ये समझो कि हमारा जो टाइटल है, कविता का जो टाइटल है संगतकार, उसका एग्जैक्टली मीनिंग क्या होता है, मतलब क्या होता है। मेन सिंगर या कह सकते हो कि मुख्य गायक का साथ देने वाले या कोई इंस्ट्रूमेंट बजाने वाला सहयोगी कलाकार जो मेन गायक का साथ देते हैं स्टेज पे, उन्हें हम लोग बेसिकली संगतकार कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तुम लोग कभी भी म्यूजिक का लाइव कॉन्सर्ट या टीवी पे या मोबाइल पे कहीं पे भी देखते होगे, फॉर एग्जाम्पल अरिजीत सिंह गाना गा रहे स्टेज पे, तो तुम लोग ये देखते होगे कि उनके पीछे कुछ लोग उन्हें सपोर्ट करने के लिए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजा रहे होते हैं एंड साथ में गाना भी गा रहे होते हैं। तो बेसिकली जो पीछे से उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं गाना गाने में, ठीक है, उन्हें हम लोग संगतकार कह सकते हैं। तो तुम लोग इस एग्जाम्पल से पूरा क्लियरली समझ गए होंगे कि संगतकार किसे कहते हैं। तो तुम लोग एक चीज़ जरूर नोटिस करते होगे कि कभी भी तुम लोग कोई कॉन्सर्ट देख रहे हो तो तुम लोगों का सारा ध्यान किस पे रहेगा, अरिजीत सिंह पे रहेगा अगर वो गाना गा रहे हैं तो, यानी कि मुख्य गायक पे होगा। लेकिन जो पीछे से उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं संगतकार, उन्हें कोई भी नहीं देखता है, उन्हें कोई भी याद नहीं करता, ठीक है। बेसिकली उनका कॉन्ट्रीब्यूशन के बारे में किसी को पता ही नहीं होता है। तो इस कविता में हम लोग बेसिकली जो संगतकार होते हैं, पीछे से जो सपोर्ट करते हैं म्यूजिकल कॉन्सर्ट को, उनके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे वो एक गायक को सपोर्ट करते हैं। तो अब चलो हम लोग इसके detail line by line explanation को शुरू करते हैं। मुख्य गायक के चट्टान जैसी भारी स्वर का साथ देती वह आवाज सुंदर कमजोर कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक को छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से।
तो हमें यहाँ बताया जा रहा है कि मुख्य गायक यानी कि मेन सिंगर जब भी कोई गाना गाते हैं तो उसकी चट्टान जैसी कठोर और भारी मतलब कि जो ऊंची स्वर होती है, जिसके पीछे एक कमजोर कांपती हुई आवाज होती है जो कि संगतकार की होती है। ऐसा लगता है जैसे वो मेन सिंगर के भाई हो या फिर शिष्य हो। जब भी मेन सिंगर को सहायक सिंगर मतलब कि संगतकार की जरूरत पड़ती है तो वो अपना जो जॉब होता है वो पूरी निष्ठा और ईमानदारी से निभाता है। उसे देखकर ऐसे लगता है जैसे कि वो मेन सिंगर के ऊंचे आवाज पर उसका साथ देने के लिए बहुत दूर से पैदल चलकर आया कोई रिश्तेदार हो। संगतकार बहुत पुराने टाइम से ही जो मेन सिंगर होते हैं उनकी ऊंची आवाज के साथ अपनी सुर मिलाते हुए आए हैं। अब हमारे आगे के लाइन्स है, गायक जब अंतरे के जटिल तनों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब संगतकारी स्थिति को संभाले रहता है, जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था। तो कवि हम लोगों को यहाँ बोलते हैं कि जब मुख्य गायक यानी कि मेन सिंगर स्टार्टिंग के इजी लाइंस को आराम से गा लेता है एंड उसके बाद वो एक पर्टिकुलर सुर मेंटेन किए होता है एंड एक पॉइंट ऑफ टाइम पे जब गाने के टफ वर्ड्स आते हैं तो जो गायक होता है वो अपने सुर को लूज करने लगता है या कह सकते हो कि ऊंचा करने लगता है, जिसके कारण जो गाना है वो खराब सुनाई देता है। तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो संगतकार है वो जो नॉर्मल गाने का जो टोन होता है, स्वर होता है, उसे मेंटेन करके रखते हैं, जिसके कारण जो गाना है वो अच्छा सुनाई देता है। तो तुम लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि कोई भी जो गाना होता है वो तभी अच्छा सुनाई देता है जब उसका एक जो सुर होता है, एक ताल होता है, वो मेंटेन्ड वे से चलता रहता है। अगर कहीं पे कोई पॉइंट ऑफ टाइम पे सुर ऊपर होता है, नीचे होता है, तो गाना खराब सुनाई देता है। तो यही काम संगतकार करते हैं कि जो टफ पॉइंट्स होते हैं गाना का, वहाँ पे अगर जो सिंगर होता है वो बाई चांस इधर उधर भटक जाता है, अपना सुर को ऊपर करने लगता है, तो जो संगतकार होते हैं वो उस सुर को मेंटेन रखते हैं। संगतकार मेन सिंगर के साथ ऐसा गाना गाते हैं जैसे यात्री के पीछे छोड़े गए सामान को समेट रहे हैं। यहाँ संगतकार की भूमिका ये होती है कि अगर जो मेन सिंगर है वो गलतियां कर रहा है तो उस गलतियों को संभालना। जैसे बचपन में जो मेन सिंगर होता था वो स्टार्टिंग में जो संगीत सीख रहा होता था तब वो गलतियां करता था एंड उसके गुरु उसे संभालते थे, हेल्प करते थे एंड बताते थे कि यहाँ तुम गलत हो। वैसे ही जो संगतकार होते हैं वो गायकों की हेल्प करते हैं गुरु के जैसा, ठीक है, समझ रहे हो कि मैं क्या बोल रहा हूँ? तो यहाँ पे हम लोगों को यही बताया जा रहा है। संगतकार की भूमिका मुख्य रूप से जो मेन सिंगर होते हैं उनकी गलतियों को छिपाने की होती है। हमारे आगे के लाइन से तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढांढस बंधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। कभी-कभी वो यूं ही दे देता है उसका साथ, या बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है।
अब इन लाइंस में हम लोगों को बताया जा रहा है कि ऊंचे स्वर में कंटिन्यूअस जो मुख्य गायक होते हैं वो गाते जाते हैं तो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे उनका जो गला है वो बैठने लगता है, तब उनकी प्रेरणा उनका साथ छोड़ने लगती है। यानी कि उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो मेन सिंगर होते हैं वो हार मानने लगते हैं। गाने का उत्साह धीरे-धीरे थकावट के कारण कम होने लगता है, आवाज़ धीरे-धीरे कम होने लगती है। तभी जो मेन सिंगर होते हैं उन्हें सहायक गायक यानी कि संगतकार की पीछे से आवाज़ सुनाई देती है, जिसके कारण वो अपना स्वर संभाल लेते हैं और उसे तसल्ली देते हैं कि तुम्हारे पीछे भी तुम्हारे हेल्प के लिए हम लोग खड़े हैं। कभी-कभी जो संगतकार होते हैं वो रैंडमली जो मेन सिंगर होता है उनके पीछे से गाना गाते हैं ताकि जो मेन सिंगर है वो अकेलापन ना महसूस करे, क्योंकि ऑब्वियसली इतने बड़े क्राउड के सामने वो गाना गाते हैं तो कोई पॉइंट ऑफ टाइम पे वो नर्वस फील करने लगते होंगे। तो जो संगतकार है बेसिकली पीछे से उन्हें मोटिवेट भी करते कि हम तुम्हारे साथ हैं, अच्छे से गाना गाओ। तो अब आगे के क्या लाइन्स हैं वो हम लोग पढ़ लेते हैं।
अब हमारे आखिरी के लाइन्स है, और यह कि फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग, और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए।
यहाँ कवि हम लोगों को बोलते हैं कि मेन सिंगर का साथ निभाते हुए जो संगतकार है वो गाने को रिपीट करते रहते हैं, जिससे मुख्य गायक को अपने स्वरों को संभाल लेने का एक अवसर मिल जाता है और इससे उनकी हिचक यानी कि जो मेन सिंगर है उनकी हिचक भी कम हो जाती है। इससे जो मेन सिंगर है उनकी जो सुर है उसमें शक्ति आ जाती है अचानक से। मेन सिंगर की जो विफलता होती है यानी कि जो मेन सिंगर है उसकी उस पॉइंट ऑफ टाइम पे बेइज्जती हो सकती थी, ठीक है, तो उस टाइम उसकी जो विफलता होती है वो सफलता में कन्वर्ट हो जाती है। संगतकार जो मेन सिंगर की जो आवाज़ है, सुर है, उसे ऊंचा उठाने का जो प्रयत्न करते हैं उनकी इंसानियत ही कहा जा सकता है। तो इसी के साथ आज का हमारा पूरा कविता बहुत ही अच्छे से लाइन बाय लाइन कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ कि कविता बहुत ही अच्छे से समझ आ गई होगी। कहीं पे भी डाउट होगा ना तो मुझे कमेंट करके जरूर पूछना यार, मैं तुम लोगों को जरूर रिप्लाई दूंगा। अब तुम्हारी स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं, उससे पहले सब्सक्राइब कर देना यार, बहुत मेहनत करता हूँ तुम लोगों के लिए, ठीक है। तो अब इन क्वेश्चंस को देख लो। ये जो स्क्रीन पे तुम्हारे क्वेश्चन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके आंसर चाहिए होगा देन टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। बाकी इंस्टा पे फॉलो कर लेना यार, अभी तक नहीं किया होगा तो। मिलते हैं किसी और वीडियो में भाई। Thanks for watching the video.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And I.